आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग rasayanik abhikriyaएं एवं समीकरण के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को समझने वाले हैं। एक्चुअल में यहाँ पर मैं आपको एक सुपर ट्रिक बताने वाला हूँ और ये जो सुपर ट्रिक है ना, इस ट्रिक की मदद से आप एक सेकंड के अंदर बता देंगे कि कौन सा समीकरण हमारा कौन सा अभिक्रिया है। मतलब जैसे कि अगर समीकरण लिखा हुआ रहे ना, तो आपको जैसे कि परीक्षा में पूछा जाता है कि बताओ ये संयोजन अभिक्रिया है, वियोजन है, विस्थापन है या फिर द्विविस्थापन है, उपचयन है या फिर अपचयन है, मतलब कोई सा भी अभिक्रिया हो ना, तो आप एक सेकंड के अंदर में बता देंगे। मतलब गजब का सुपर ट्रिक बताने वाला हूं, इसलिए आप लोग वीडियो पर बने रहें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं संयोजन अभिक्रिया। देखिए संयोजन अभिक्रिया पहचानना बहुत ही सिंपल है। मतलब ये जो तीर चिन्ह है ना, तीर चिन्ह, तो तीर चिन्ह की ये साइड में जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं उत्पाद। मतलब ये जो तीर चिन्ह होगा आपका, तीर चिन्ह के इस साइड में मात्र और मात्र आपका एक ही यौगिक होगा। क्या होगा? मात्र एक ही यौगिक होगा। अगर तीर चिन्ह के इस साइड में अगर आपको एक ही यौगिक देखने को मिले तो ये आपका क्या हो जाएगा? संयोजन अभिक्रिया हो जाएगा। कहानी खत्म। बात समझ में आया? देखिए ये तीर चिन्ह है, तीर चिन्ह के इधर सिंपल से एक ही यौगिक है, यहाँ पर भी देख लीजिए एक ही यौगिक है, यहाँ पर भी देख लीजिए एक ही यौगिक है। मतलब सारा का सारा हमारा क्या है? संयोजन अभिक्रिया है। कुछ भी रटने का जरूरत नहीं है, आप समीकरण को देखिए और सीधे बता दीजिए कि ये हमारा संयोजन अभिक्रिया है। सिंपल से आपको क्या देखना है, तीर चिन्ह की साइड में आपका क्या होना चाहिए, मात्र एक ही यौगिक होना चाहिए। कहने का मतलब मात्र आपका एक ही उत्पाद होगा। ठीक है, आगे देखिए अगला ट्रिक, वियोजन अभिक्रिया का बात करते हैं। ये जो तीर चिन्ह है ना, तीर चिन्ह, तीर चिन्ह के इस साइड देखिए, अब इस साइड का बात कर रहे हैं, मात्र आपका क्या होगा, एक ही अभिकारक होगा। यानी कहने का मतलब मात्र इधर हमारा क्या होगा, एक ही यौगिक होगा। आप देख लीजिए तीर चिन्ह की साइड में मात्र आपका एक ही तो यौगिक है, इधर भी आपका एक ही तो यौगिक है और इधर भी आपका एक ही तो यौगिक है। अगर तीर चिन्ह की इस साइड अगर हमारा एक तो रहे तो इसको क्या बोलेंगे, वियोजन अभिक्रिया। कहानी खत्म, कुछ समझना नहीं है, बहुत ही सिंपल ट्रिक है, बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है। अगर तीर चिन्ह की इस साइड में रहेगा तो इसको बोलेंगे वियोजन, अगर तीर चिन्ह के इस साइड में अगर हमारा एक रहेगा तो इसको बोलेंगे संयोजन। बस कहानी खत्म, इतना ही तो आपको समझना है। तो संयोजन वियोजन का कंसेप्ट शायद क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं। अब बात करते हैं विस्थापन अभिक्रिया। देखिए एक्चुअल में बच्चे विस्थापन अभिक्रिया और द्विविस्थापन अभिक्रिया में मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता है कि क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए। देखिए विस्थापन और द्विविस्थापन में क्या होता है, तत्व क्या होता है, विस्थापित होता है, मतलब एक जगह से उठकर वो दूसरे जगह में चल जाता है। बात को समझ लीजिए, विस्थापन और द्विविस्थापन में क्या होता है, मतलब कोई भी तत्व होता है ना, वो एक जगह पर जो रहता है वो उस जगह से उठकर दूसरे जगह शिफ्ट हो जाता है। देखिए विस्थापन और द्विविस्थापन को पहचानना बहुत ही सिंपल है। विस्थापन अभिक्रिया जो होगा ना, इसमें क्या होगा, हमारा एक तत्व होगा और एक यौगिक होगा। बात को समझ लीजिए, विस्थापन अभिक्रिया में हमारा क्या होगा, एक तत्व रहेगा और एक यौगिक रहेगा। देख सकते हैं ये Fe हमारा क्या है, तत्व है, और CuSO4 हमारा क्या है, यौगिक है। और ये जो Fe है ये क्या कर रहा है, Cu के स्थान पर आ जा रहा है और Cu को यहाँ से बाहर निकाल दे रहा है। देखिए मैंने आपको बोला ना कि एक तत्व क्या करेगा, दूसरे के मतलब दूसरे का स्थान ले लेगा, दूसरे के जगह पर जाकर बैठ जाएगा। तो वही ने क्या, ये जो Fe है क्या किया, Cu की जगह पर बैठ गया, तो यहाँ पर FeSO4 का निर्माण होता है, Cu का निर्माण होता है। मतलब विस्थापन अभिक्रिया जो होगा आपका, इसमें आपका एक तत्व रहेगा और एक आपका यौगिक रहेगा। और इसमें क्या होता है, एक तत्व जो होगा वह दूसरे तत्व को मतलब हटा देता है और उसके स्थान पर आकर बैठ जाता है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर Zn है, ये आपका क्या एक तत्व है, ये CuSO4 क्या है आपका एक यौगिक है। Zn क्या करता है, Cu के जगह पर आकर बैठ जाता है, Cu को बाहर निकाल देता है और ZnSO4 और Cu का निर्माण होता है। ठीक है, ये बात सब समझ गए, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और, ये जो CuSO4 होता है इसका रंग होता है नीला और यहाँ पर ये जो FeSO4 बनता है इसका रंग होता है हरा। परीक्षा में पूछ देता है, इसलिए आप इस चीज को भी जान लीजिए। आगे देखिए अगला ट्रिक। अब बात करते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। जैसे विस्थापन और द्विविस्थापन, मैंने आपको बताया कि दोनों जगह पर आपका क्या होता है, तत्व क्या होता है, विस्थापित होता है, मतलब एक तत्व दूसरे जगह पर मतलब दूसरे स्थान पर जाकर बैठ जाता है। यहाँ पर देखिए जो हमारा विस्थापन होता है ना, अभी जैसे कि मैंने आपको बताया जो विस्थापन होगा हमारा, विस्थापन में हमारा एक तत्व होता है और एक यौगिक होता है। और जो द्विविस्थापन होगा इसमें हमारा दोनों का दोनों यौगिक होता है। क्या होता है, दोनों का दोनों यौगिक। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि अगर हमारा दोनों का दोनों यौगिक हो और अगर तत्व क्या करता है अपना मतलब स्थान जो है वो अगर चेंज करता है, अपना जो जगह है, जगह अगर चेंज करता है तो हमारा विस्थाप द्विविस्थापन हो जाएगा। बात समझ में आया? अगर दोनों यौगिक रहेगा, अगर दोनों यौगिक रहेगा और अपने जगह को चेंज करेगा तो वह द्विविस्थापन होगा। ठीक है, देख लीजिए आप खुद, ये Na2SO4 हमारे यौगिक है, BaCl2 यौगिक है। Ba क्या करता है, Na के जगह पे आ जाता है, Na क्या करता है, Ba के जगह पे आ जाता है। तो यहां से तो आपको पता चल ही रहा है ना कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो द्विविस्थापन में हमारा दो ठो यौगिक होता है और जो तत्व रहता है वो अपना स्थान चेंज करता है, जगह चेंज करता है। विस्थापन में क्या होता है, एक तत्व रहता है और एक यौगिक रहता है और वो दोनों क्या करता है, अपना जगह चेंज कर लेता है। बस सही कंसेप्ट है। आगे समझिए, आगे देखिए, ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया का अगर बात करें तो तीर चिन्ह के इस साइड में, देखिए तीर चिन्ह के इस साइड में बात कर रहा हूं मैं, अगर तीर चिन्ह की इस साइड में अगर आपका ऊष्मा रहे या फिर ऊर्जा रहे तो ये जो अभिक्रिया होगा ये ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ऊष्मा है, यहाँ पर हमारा ऊर्जा है, तो ये क्या है, हमारा ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। अगर तीर चिन्ह के इस साइड में अगर ऊष्मा रहे या फिर ऊर्जा रहे तो ये हमारा ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया होता है। सिंपल, कोई मतलब याद ही नहीं करना है, ना कुछ रटना है ना कुछ करना है, सिंपल से आप समझ सकते हैं। ऐसा शायद आपको आज तक कोई भी नहीं पढ़ाया होगा, आपको कोई भी टीचर ऐसा नहीं बताया होगा, इतना तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ, गारंटी के साथ कह सकता हूं। आगे देखिए, आगे समझिए, अगर मैं ऊष्मा शोषी का बात करूं तो इसमें क्या होता है, तीर चिन्ह के, तीर चिन्ह के इस साइड में होगा, तीर चिन्ह के इस साइड में या तो हमारा ऊष्मा होगा या फिर ऊर्जा होगा। या फिर देखिए कभी कभार क्या होता है, अगर तीर के ऊपर में भी अगर लिख देंगे ना, तीर के ऊपर में, तो ये भी हमारा क्या होता है, ऊष्मा शोषी ही होता है।
तीर के ऊपर में लिखा रहे या फिर तीर के इस साइड में लिखा रहे, तो इसका मतलब होता है ऊष्माशोषी rasayanik abhikriya। आप एग्जांपल देख लीजिए, सी ए सी ओ थ्री, यहाँ पर आप तीर के ऊपर में लिखिए या फिर आप इधर प्लस देके लिखिए, कोई मतलब नहीं है, दोनों का मतलब एक ही होता है। और ये दोनों का दोनों क्या है, हमारा ऊष्माशोषी है, ये भी हमारा ऊष्माशोषी है और ये भी हमारा क्या है, ऊष्माशोषी है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? आगे बढ़ते हैं, आगे समझिए। अब देखिए रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होता है। तो रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होता है, देखिए जो रेडॉक्स अभिक्रिया होती है कभी भी अकेले नहीं होता है, मतलब जो उपचयन और जो अपचयन है, मतलब जो रिडक्शन है और ऑक्सीडेशन है, ये जो दोनों अभिक्रिया है ना, ये दोनों अभिक्रिया हमेशा साथ साथ होता है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया बोलते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो रेडॉक्स अभिक्रिया है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि उपचयन और अपचयन, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साथ साथ होता है। तो ये जो उपचयन है, उपचयन को हम लोग ऑक्सीकरण भी बोलते हैं और इंग्लिश से हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे इंग्लिश से हम लोग ऑक्सीडेशन कहते हैं। और ये जो अपचयन है, अ देखिए यहाँ पर अ है, यहाँ पर उ है, ठीक है। ये जो अपचयन है जिसे हम लोग अवकरण कहते हैं और इसे इंग्लिश से हम लोग कहते हैं रिडक्शन। क्या कहते हैं इंग्लिश से हम लोग इसे रिडक्शन कहते हैं। देखिए यहाँ पर एक्चुअल में होता क्या है, उपचयन में हमारे क्या होता है, O2 का योग होगा या फिर H2 का ह्रास, दो चीज। अगर O2 का योग होगा तब भी बोलेंगे उपचयन अभिक्रिया है, या फिर अगर H2 का ह्रास होता है ना तब भी हम लोग बोलेंगे उपचयन अभिक्रिया है। अपचयन में क्या होता है, या तो O2 का ह्रास होगा या फिर H2 का योग होगा, मतलब इसके अपोजिट है। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर O2 का योग हो रहा है तो यहाँ पर O2 का ह्रास हो रहा है, यहाँ पर H2 का ह्रास हो रहा है तो यहाँ पर H2 का योग हो रहा है, मतलब दोनों एक दूसरे की क्या है, अपोजिट है, एक दूसरे के उल्टे हैं, ठीक है, मतलब उल्टा है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल देख लेते हैं तब आपको समझ में आएगा। देखिए इस एग्जाम्पल को, C U O plus H two से क्या है आपका C U plus H two O. आप साफ साफ देखिए यहाँ पर आपका सी यू ओ है और यहाँ पर आपका सी यू है। क्लियर है। यहाँ पर आपको ऑक्सीजन देखने को मिल रहा है, जबकि यहाँ पर ऑक्सीजन आपका नहीं है, मतलब ऑक्सीजन मतलब यहाँ से यहाँ आते आते ऑक्सीजन खत्म हो गया, ऑक्सीजन का ह्रास हो गया, ऑक्सीजन खत्म हो गया। तो यहाँ से आप देख लीजिए, यहाँ से जब हम लोग यहाँ तक आ रहे हैं तो हमारा क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का ह्रास हो, हो रहा है। और जब ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो उस अभिक्रिया को क्या बोलते हैं, अपचयन बोलते हैं, अपचयन, ठीक है। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर H2 में हमारा ऑक्सीजन नहीं है, जबकि यहाँ पर H2 में हमारा ऑक्सीजन लग गया, मतलब ऑक्सीजन यहाँ पर जुट गया, ऑक्सीजन का यहाँ पर योग हो गया, ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़ गया। तो आप देख लीजिए यहाँ से जब हम लोग यहाँ पर आ रहे हैं तो ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, योग हो रहा है। और जब ऑक्सीजन का योग होता है तो इसे हम लोग कहते हैं उपचयन अभिक्रिया, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आप यहाँ पर देखेंगे, अगर इसका अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर एच टू एस है प्लस सी एल टू है, यहाँ पर टू एच सी एल है प्लस एस है। देखिए यहाँ पर आपका एच टू एस में आपका देखिए यहाँ पर जो एच टू एस है, यहाँ पर जो एस है ना, एस के साथ यहाँ पर हाइड्रोजन लगा हुआ है, जबकि यहाँ पर एस के साथ हाइड्रोजन गायब है, मतलब हाइड्रोजन का यहाँ पर ह्रास हो गया। और जब हाइड्रोजन का ह्रास होता है ना तो इसे हम लोग कहते हैं उपचयन। यहाँ पर आप देख लीजिए सी एल टू में यहाँ पर एच नहीं लगा हुआ है, जबकि यहाँ पर आपका सी एल में एच आ जाता है। तो यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, एच टू का योग हो रहा है। तो जब एच टू का योग होगा तो उसे बोलेंगे अपचयन, और एच टू का ह्रास होगा तो उसे बोलेंगे उपचयन। मतलब आप सिंपल सा आप इस चीज को याद रख लीजिए, आपका काम बन जाएगा। क्लियर है। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ, एकदम ट्रिकी कंसेप्ट बता रहा हूँ, एक सेकंड के अंदर आप बता देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।
आगे बढ़िए, आगे देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो कि एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। जैसे चूना पत्थर, चूना पत्थर का सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री, जिसे हम लोग कैल्शियम कार्बोनेट कहते हैं। बिना बुझा हुआ चूना का सूत्र होता है सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड। बुझा हुआ चूना का सूत्र होता है सी ए ओ एच टू यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब ये देखिए, ये हमारा जो बिना बुझा हुआ चूना है यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड जो है, इसका जब अभिक्रिया हम लोग जल के साथ करा देते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि बुझा हुआ चूना बनता है और साथ ही साथ उष्मा बनता है। और इससे हम लोग बोल सकते हैं ये जो अभिक्रिया है ये हमारी क्या है, एक उष्माक्षेपी अभिक्रिया है, उष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। बात समझ में आया? तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया एकदम ट्रिकी कंसेप्ट, शायद आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वाकई में वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, सुंदर सुंदर कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।